आज मैं आपके लिए 4 जनवरी 2021 के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आई हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटेन में फैलने वाले कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन को अलग करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। तो फ्रेंड्स, ब्रिटेन में फैलने वाले कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन को अलग करने वाला दुनिया का जो पहला देश है ये भारत बन गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है कोरोना वायरस की, तो अब मैं आपको कोरोना वायरस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई है और वुहान से फैले कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है। और भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि आई सी एम आर ने ब्रिटेन में सामने आई कोरोना वायरस के नए प्रकार यानी कि स्ट्रेन का भारत ने सफलतापूर्वक कल्चर किया है। और फ्रेंड, जो कल्चर है ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत कोशिकाओं को नियंत्रित परिस्थितियों के तहत उगाया जाता है और आमतौर पर उनके प्राकृतिक वातावरण के बाहर ऐसा किया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है ब्रिटेन देश की। ब्रिटेन यूरोप महाद्वीप में स्थित है। ब्रिटेन की राजधानी लंदन है। ब्रिटेन की करेंसी पाउंड स्टर्लिंग है और जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं उनका नाम बोरिस जॉनसन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी धनुष को। तो फ्रेंड्स, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दक्षिण 2020 से धनुष को सम्मानित किया गया है। और फ्रेंड्स, जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है ये हर साल इंडस्ट्री की बेहतरीन प्रतिभाओं को सम्मानित करने के लिए आयोजित किया जाता है। और इस पुरस्कार में दक्षिण भारत के चार फिल्म इंडस्ट्री शामिल हैं, जिनमें तमिल, मलयालम, तेलुगु और कन्नड़ शामिल हैं। और फ्रेंड्स, धनुष को यह अवार्ड उनकी फिल्म असुरन के लिए बेस्ट एक्टर के तौर पर दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना को शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। तो फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना को शुरू किया है। तो आइए इस योजना का उद्देश्य जान लेते हैं। तो इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के पारंपरिक कारीगरों व दस्तकारों और मजदूरों को छोटे उद्योग स्थापित करने के लिए दस हजार से लेकर दस लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता राज्य सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है उत्तर प्रदेश राज्य की। राजधानी लखनऊ है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश का नाम गोविंद माथुर है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंगा है, राजकीय पक्षी सारस है और जो राजकीय फूल वो पलाश है और राजकीय वृक्ष अशोक है। उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीट 80 है, राज्यसभा सीट 31 है और जो विधानसभा सीट है ये 404 है।
और उत्तर प्रदेश का एक पड़ोसी देश है, वो है नेपाल। और उत्तर प्रदेश की सीमा जो है ये आठ राज्य से लगती है। ये आठ राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। और फ्रेंड्स, दिल्ली को अगर मिला दे तो उत्तर प्रदेश के नौ पड़ोसी राज्य होते हैं, लेकिन अभी दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त नहीं हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेयर मार्केट नियामक सेबी ने शेयर की हेराफेरी के मामले में रिलायंस पर 40 करोड़ का जुर्माना लगाया है। वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अजय त्यागी। तो फ्रेंड्स, शेयर मार्केट नियामक सेबी ने शेयर की हेराफेरी के मामले में रिलायंस पर 40 करोड़ का जुर्माना लगाया है और वर्तमान में जो सेबी के अध्यक्ष हैं उनका नाम अजय त्यागी है। और फ्रेंड्स, यह मामला जो है ये नवंबर 2007 का है, जो रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड यानी कि आरपीएल के शेयरों की फ्यूचर एंड ऑप्शन सेक्शन में ट्रेडिंग से जुड़ा है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी कि आरआईएल ने मार्च 2007 से आरपीएल में 4.5% हिस्सेदारी बेचने का फैसला किया था। हालांकि बाद में दो में रिलायंस इंडस्ट्रीज की इस सब्सिडियरी में कंपनी का रिलायंस इंडस्ट्रीज में विलय हो गया था। यानी कि फ्रेंड्स, जो आरआईएल यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड और आरपीएल यानी कि रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड, इन दोनों को आपस में मर्ज कर दिया गया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है सेबी की, तो मैं आपको बता दूं कि भारत में जितने भी शेयर मार्केट हैं, जैसे एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इन्हें सेबी रेगुलेट करता है। सेबी की फुल फॉर्म है securities and exchange board of control और हिंदी में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड कहते हैं। सेबी की स्थापना 12 अप्रैल 1992 में हुई थी। मुख्यालय मुंबई में है और जो सेबी के अध्यक्ष हैं वो अजय त्यागी हैं, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिलो पंचायत को उत्कृष्ट कार्यों के लिए नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। यह पंचायत किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन डी झारखंड राज्य में। तो फ्रेंड्स, कपिलो पंचायत को उत्कृष्ट कार्यों के लिए नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा और यह पंचायत जो है ये झारखंड राज्य में स्थित है। और कपिलो पंचायत को उत्कृष्ट कार्यों के लिए नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार के लिए पुनः चुना गया है। और फ्रेंड्स, यह राष्ट्रीय अवार्ड जो है ये पंचायती राज दिवस के अवसर पर भारत सरकार की ओर से सम्मान समारोह में 24 अप्रैल 2021 को दिया जाएगा। और कपिलो को तीन साल से मिल रहा ये अवार्ड उत्कृष्ट प्रदर्शन करने पर दिया गया है। और फ्रेंड्स, इससे पहले कपिलो पंचायत को इसके पूर्व यानी कि पहले भी तीन बार इस अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है और इस बार जो कपिलो पंचायत को है, जो कि झारखंड राज्य में है, को चौथा अवार्ड मिलने जा रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है झारखंड राज्य की। स्थापना हुई थी 15 नवंबर 2000 में, राजधानी रांची है।
झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं। झारखंड के गवर्नर द्रौपदी मुर्मू हैं। झारखंड के मुख्य न्यायाधीश का नाम रवि रंजन है। झारखंड की लोकसभा सीट चौदह है, राज्यसभा सीट छः है और जो विधानसभा सीट है ये इक्यासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने सिख गुरुओं के इतिहास को पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस में शामिल करने की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। तो फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने सिख गुरुओं के इतिहास को पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है सिख धर्म की। तो अब मैं आपको सिख धर्म के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो सिख धर्म की स्थापना जो है ये गुरु नानक देव जी ने की थी और गुरु नानक देव जी का जन्म जो है ये पाकिस्तान में स्थित श्री ननकाना साहिब में हुआ था। और फिर सिखों के जो दस गुरु हैं, अब मैं आपको उनके नाम भी बता देती हूँ। तो सिख धर्म में जो दस गुरु हैं, पहले गुरु हैं गुरु नानक देव जी, दूसरे गुरु हैं गुरु अंगद देव जी, तीसरे गुरु हैं गुरु अमरदास जी, चौथे गुरु हैं गुरु रामदास जी, पांचवें गुरु हैं गुरु अर्जुन देव जी, छठे गुरु हैं गुरु हरगोबिंद सिंह जी, सातवें गुरु हैं गुरु हर राय जी, आठवें गुरु हैं गुरु हरिकृष्ण जी, नौवें गुरु हैं गुरु तेग बहादुर जी और जो दसवें गुरु हैं ये गुरु गोबिंद सिंह जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जिसका नाम है कोवैक्सीन और कोविशील्ड के आपात इस्तेमाल को डीसीजीआई ने मंजूरी दे दी है। वर्तमान में डीसीजीआई के अध्यक्ष कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए वेणुगोपाल सोमानी। तो फ्रेंड, जो वेणुगोपाल सोमानी है ये वर्तमान में डीसीजीआई के अध्यक्ष हैं और भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवैक्सीन और कोविशील्ड के आपात इस्तेमाल को डीसीजीआई ने मंजूरी दे दी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है डीसीजीआई की, यानी कि drugs controller general of India की, और स्थापना हुई थी 14 अगस्त 2019 में। डीसीजीआई का मुख्यालय नई दिल्ली में है और डीसीजीआई के जो अध्यक्ष हैं वो हैं वेणुगोपाल सोमानी, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ निर्माण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी अब्दुल लतीफ़ गनई को। तो फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ निर्माण पुरस्कार से अब्दुल लतीफ़ गनई को सम्मानित किया गया है। और जो अब्दुल लतीफ़ गनई हैं ये जम्मू कश्मीर के डोडा के रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Gopi diaries coming home पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन डी सुधा मूर्ति ने। तो फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि सुधा मूर्ति ने the Gopi diaries coming home पुस्तक को लिखा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए राघवेंद्र सिंह चौहान को। तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में राघवेंद्र सिंह चौहान को नियुक्त किया गया है। यहाँ पे बात हुई है उत्तराखंड राज्य की। स्थापना हुई थी 9 नवंबर 2000 में। उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, शीतकालीन राजधानी देहरादून है और जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो गैरसैंण है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का नाम त्रिवेंद्र सिंह रावत है। उत्तराखंड के गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं। उत्तराखंड के मुख्य न्यायाधीश का नाम राघवेंद्र सिंह चौहान है, जो अभी नए बने हैं। और उत्तराखंड की लोकसभा सीट पाँच है, राज्यसभा सीट तीन है और जो विधानसभा सीटें हैं ये इकहत्तर हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम।